ओम जय सियाराम मित्रों, आप सभी का Adarsh Dharam चैनल पर प्रसारित होने वाले कार्यक्रम प्रश्नोत्तरी में हार्दिक स्वागत है। आज का प्रश्न लिया है श्रीमती रागिनी तिवारी जी का, जो हैं पटना बिहार से। इनका प्रश्न है कि पंडित जी, सभी तिथि को पूजा जाता है, अकेले द्वादशी को छोड़कर, इसका क्या कारण है? और दूसरा कि किस तिथि को किस देवता की पूजा करनी चाहिए। तो बहन रागिनी जी, आपके आधे प्रश्न का उत्तर कि द्वादशी के दिन पूजा क्यों नहीं होती, इस दिन कोई पर्व त्योहार क्यों नहीं मनाए जाते, इसका उत्तर मैं पहले ही अपने एक दर्शक मित्र श्रीमान कैलाश बघेल के प्रश्न के उत्तर में विस्तार से कथा और कारण बताते हुए दे चुका हूं। अतः उस प्रश्न का उत्तर आप इस वीडियो में देख सकती हैं, जिसका लिंक ऊपर आई में दिया जा रहा है। आपके दूसरे प्रश्न का उत्तर कि कौन सी तिथि को कौन से देवी देवता की पूजा करने की जरूरत है, को आज यहाँ उत्तरित कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको बतलाते हैं कि कौन सी तिथि को कौन से देवता की पूजा करनी चाहिए और कौन उस तिथि का स्वामी होता है। सर्वप्रथम पूनम या पूर्णमासी, इस तिथि के स्वामी चंद्रदेव हैं। जो व्यक्ति पूर्णिमा का व्रत रखता है, चंद्रदेव की पूजा करता है, तो उसके घर धन धान्य के साथ बिना प्रयास किए राजा बनने का सौभाग्य, उसका संसार पर आधिपत्य हो सकता है। जिनके बच्चों को सर्दी, जुकाम, निमोनिया आदि कफ जनित रोग हो तो उनकी माता को पूर्णिमा का पूरे वर्ष की बारह पूर्णिमा व्रत रखना चाहिए। चांद को अर्घ्य देना चाहिए। अगर किसी कारणवश जैसे मासिक धर्म इत्यादि के चलते व्रत खंडित हो जाए तो अगली पूर्णिमा को पुनः उठा लेना चाहिए। ऐसा करने से निश्चित लाभ होता है। अगला है प्रतिपदा परिवा। इस तिथि के स्वामी अग्निदेव हैं। इस दिन मनुष्य को नहा धोकर अपनी सामर्थ्य के अनुसार घर के अंदर हवन अवश्य करना चाहिए। अगर कोई श्रद्धा विश्वास पूर्वक पूरे साल भर की चौबीस प्रतिपदा को अपने घर में अग्निहोत्र या हवन करता है तो उस मनुष्य की आयु, विद्या, बल, शौर्य अवश्य बढ़ते हैं। उसके घर से बीमारियों का ह्रास हो जाता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। फिर है द्वितीया। स्वामी स्वयं सृष्टिकर्ता ब्रह्मा जी हैं।
इस दिन मनुष्य को अपने घर पर किसी ब्रह्मचारी ब्राह्मण पुत्र को या श्रद्धा अनुसार ब्राह्मण पुत्रों को घर पर भोजन, वस्त्र, द्रव्य, अन्न दान करना चाहिए। ऐसा करने वाले व्यक्ति के धन धान्य समृद्धि में आशा से अधिक वृद्धि होती है, इसमें कोई संदेह नहीं है। अगर यजमान के मन में गलती से ये भावना आती है कि वो इस ब्रह्मचारी को नाहक दान दे रहा है या ये बड़ा दानशील है, खुद को, खुद के ऊपर उसको अहंकार आता है, या एक दिन दान करता है अगले दिन लोगों को बताता है, अहंकार की भावना से ग्रस्त होता है, तो उसका सही फल नहीं मिलता है। फिर ब्रह्मा जी दान स्वीकार नहीं करते। तृतीया, इस तिथि की स्वामिनी स्वयं माता गौरी हैं। इस दिन अगर कोई स्त्री नियम से माता गौरी की पूजा अर्चना करती है तो उसके जीवन में उसका सौभाग्य कभी नहीं जाता। कुंवारी कन्या करती है तो उनको मनवांछित वर की प्राप्ति होती है। यह तिथि ही धन के स्वामी कुबेर को भी पसंद है। इस दिन उनकी पूजा करने से मनुष्य को धन धान्य मिलता है। चतुर्थी, इस तिथि के स्वामी विघ्न विनायक श्री गणेश हैं। उनकी पूजा अर्चना व्रत करने से मानव के समस्त कष्ट दूर होते हैं और उनके घर में शुभता का वास होता है। विघ्न विनायक गणेश विघ्नहर्ता हैं, तो इसलिए चतुर्थी को भगवान गणेश की पूजा अवश्य करनी चाहिए। फिर आता है पंचमी। इस तिथि के स्वामी नाग देवता हैं। अगर कोई मनुष्य इस दिन श्रद्धा विश्वास के साथ नाग देवता की अर्थात शेष जी के किसी भी रूप की पूजा करता है तो उसके परिवार में किसी की सर्पदंश से मृत्यु नहीं होती। उस व्यक्ति को समस्त प्रकार के भय से मुक्ति मिल जाती है, डर नहीं लगता। अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में काल सर्प योग है तो उसके द्वारा सभी पंचमी में नियम पूर्वक पूजा अर्चना करना चाहिए तो दोष का प्रभाव ना के बराबर हो जाता है। षष्ठी, इस तिथि के स्वामी स्कंद अर्थात कुमार कार्तिकेय हैं। इस दिन उनकी पूजा करने वाले व्यक्ति की प्रज्ञा अर्थात बुद्धि बहुत तेज हो जाती है। विद्यार्थी मेधावी हो जाते हैं और उनको देश विदेश में प्रसिद्धि मिलती है। ध्यान रहे, कुमार कार्तिकेय की पूजा किसी भी स्त्री, जो मासिक धर्म चक्र से गुजर रही हो को कदापि नहीं करनी चाहिए, उसका फल नहीं मिलता, अपितु उनके क्रोध का भागी उस स्त्री का संपूर्ण परिवार होता है। उल्टा प्रभाव में पूरे परिवार को नुकसान होता है। इसलिए ऋषियों ने किसी भी स्त्री द्वारा कुमार कार्तिकेय की पूजा को प्रतिबंधित किया हुआ है। इस दिन जिनके बच्चे मंद बुद्धि हैं या हकलाते हैं, बोलने में उनकी जुबान फंसती है, पढ़ाई की तरफ से मन नहीं लगता, तो उन बच्चों से नियमित छठ की कुमार की विधिवत पूजा करवानी चाहिए, अवश्य लाभ होता है। किसी को कोर्ट कचहरी में परेशानी है तो वो नियम से अर्चना करे तो लाभ अवश्य मिलता है। सप्तमी, इस तिथि के स्वामी सूर्य देव हैं। इस दिन मनुष्य को हर हालत में सूर्य को अर्घ देना चाहिए, वो सबके रक्षक हैं। ऐसा करने से उनको बल मिलता है और बदले में वो मनुष्य को आरोग्य करते हैं। जिनकी आंखों में रोशनी की समस्या है, अगर इस तिथि में वो नियम पूर्वक व्रत, उपवास, पूजा अर्चना, अर्घ करते हैं तो निश्चित ही लाभ होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। अष्टमी, इस तिथि के स्वामी रुद्र हैं। इस दिन भगवान शिव के किसी भी रूप की पूजा करने से मनुष्य के सभी कष्ट कटते हैं। आप इस दिन भैरव बाबा हनुमान जी की भी पूजा करें तो वही लाभ होगा। भैरव पूजा का मतलब शराब पीना या चढ़ाना या किसी को दान करना कदापि नहीं है, और जो ऐसा करते हैं वो रौरव नरक में जाते हैं, महान कष्ट मिलता है, उनको ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। नौमी, इस तिथि की स्वामिनी स्वयं जगत जननी महामाया माता दुर्गा हैं। इस तिथि को श्रद्धा, विश्वास और नियम पूर्वक माता दुर्गा की पूजा अर्चना करने पर समस्त शत्रु शक्तियों का नाश हो जाता है। व्यक्ति के यश कीर्ति में वृद्धि होती है, मनुष्य के शरीर पर तेज दिखता है, उसकी बुद्धि निर्मल हो जाती है, उसके मन में स्त्रियों के प्रति सम्मान की भावना जागृत हो जाएगी और वह लोकप्रिय हो जाता है। धन धान्य संतान जिसकी इच्छा करता है, माता सब कुछ प्रदान करती हैं। दसवीं, इस तिथि के स्वामी मृत्यु के देवता यमराज हैं। इस दिन उनकी नियम पूर्वक अर्चना पूजा करके मनुष्य की समस्त बाधाएं नष्ट होती हैं और उसकी अकाल मृत्यु का खतरा नहीं रहता। अगली तिथि है एकादशी। यह तिथि साक्षात अजन्मा त्रिदेवों की एकीकृत शक्ति परम ब्रह्म परमात्मा की पूजा अर्चना का दिन है। इस दिन भगवान श्री राम और भगवान श्री कृष्ण की उपासना की जा सकती है, क्योंकि यह दोनों ही अवतार त्रिदेवों की एकीकृत शक्ति ही माने गए हैं।
भगवान कृष्ण ने तो विराट रूप दिखाकर अगणित ब्रह्मा विष्णु महेश अपने अंदर दिखाकर यह सबूत दिया है कि वही परम ब्रह्म है। उसी प्रकार भगवान श्री राम ने माता सती को अगणित ब्रह्मा विष्णु महेश उनकी अर्चना करते हुए दिखाकर विराट रूप के दर्शन कराए थे। इस दिन निर्गुण ब्रह्म अजन्मा परम ब्रह्म की उपासना की जाती है। राम कृष्ण की उपासना करते हैं, जिससे मनुष्य को धन धान्य वैभव के साथ इच्छित मुक्ति, आवागमन चक्र से मुक्ति भी मिल जाती है। द्वादशी, अब आते हैं आपके द्वारा पूछी गई तिथि कि इस दिन कोई पर्व त्योहार क्यों नहीं मनाया जाता। इस तिथि के स्वामी स्वयं भगवान विष्णु हैं, नारायण हैं। यही भगवान भवसागर के तारणहार हैं। इनकी पूजा करने से समस्त सुख मिलते हैं। उस व्यक्ति की सभी जगह इज्जत की जाती है, उसका संसार में कहीं चला जाए उसका सम्मान होता ही है, जो तारणहार भगवान की इस दिन द्वादशी के दिन उपासना करता है। इस दिन भगवान के सहस्त्र नाम का जाप करने से दस गुना ज्यादा फल मिलता है। इस दिन अर्थात द्वादशी के दिन तुलसी की पत्ती तोड़ना निषिद्ध है, प्रतिबंधित है। अब आते हैं आपकी बात कि त्योहार क्यों नहीं होते। इस दिन भगवान विष्णु को अपनी सबसे बड़ी भक्त को ही अपने ही मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय के जप को रुकवाने के लिए, जगत कल्याण के लिए भगवान शिव की और माता पार्वती के विनय के दुष्ट जालंधर से संसार की मुक्ति हेतु न चाहते हुए अपनी भक्त वृंदा के समक्ष उसके पति का रूप रखकर जाना पड़ा था। पति आ गए यह समझकर उसने पति परमेश्वर है मानकर महामंत्र का जाप बंद कर दिया, जिससे जालंधर का सुरक्षा कवच टूट गया और वो भगवान शिव द्वारा मारा गया। भगवान नारायण भक्त के पति के रूप में थे। वृंदा ने उनसे पूछा कि स्वामी क्या सेवा करें, तो भगवान ने कहा कि मुझे भूख लगी है, खाना खाना है। वृंदा ने भोजन बनाया और भोग लगाने की विनय किया। उसी समय जालंधर का सिर कटकर वृंदा के पास गिरा तो उसने पूछा, कौन हो? भगवान ने अपना रूप दिखाया। उसने बिना कारण उनको पत्थर हो जाने का श्राप दिया। भगवान बोले, भक्त की परीक्षा लेना भगवान का अधिकार था, किंतु फिर भी आपका श्राप मैं स्वीकार करता हूं। उसी समय माता लक्ष्मी ने वृंदा को जड़ वृक्ष हो जा का श्राप दिया तो वो एक पौधा तुलसी बन गई।
इसकी विस्तृत कथा हम वीडियो में बता चुके हैं, जिसका ऊपर लिंक दिया जा रहा है, आप लोग वहां देख सकते हैं। इस दिन भगवान की सबसे बड़ी भक्त के साथ जगत कल्याण के लिए भगवान को छल करना पड़ा था, इसलिए भगवान ने उसको अपने ऊपर लेते हुए अपनी गलती मानकर अपनी पूजा की तिथि द्वादशी को शोक का दिन घोषित कर दिया, जिससे इस दिन कोई त्योहार नहीं मनाए जाते। त्रियोदशी, इस तिथि के स्वामी कामदेव हैं। इस दिन कामदेव की पूजा करने से, उपवास रखने पर व्यक्ति रूपवान होता है, उसको सुंदर जीवन साथी मिलता है, वैवाहिक सुख का पूरा आनंद मिलता है, उसके शरीर में सेक्स से संबंधित बीमारियां नहीं होती, उसका काम भावना पर मन चाहा नियंत्रण रहता है। चतुर्दशी, इस तिथि के स्वामी स्वयं भगवान शिव हैं। इस दिन शिव का रुद्राभिषेक अर्चना करने वाले की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं, समस्त ऐश्वर्य मिलते हैं। महामृत्युंजय मंत्र जाप से मृत्यु भी टाली जा सकती है। अमावस्या, इस तिथि के स्वामी पितृदेव अर्थात अपने पूर्वज होते हैं। इस दिन अपने पितृ पूर्वजों की आत्मा की शांति के लिए अन्न, वस्त्र, द्रव्य दान करना श्रेष्ठ कर होता है। इस दिन मनुष्य को किसी तीर्थ स्थान पर स्नान करके अपसभ्य होकर पितृ को जल दान अवश्य करना चाहिए। ऐसा करने से पूर्वजों का आशीर्वाद मिलता है और उसको सभी प्रकार के पितृ दोष से मुक्ति और धन वैभव की प्राप्ति होती है। अतः इन सभी तिथियों को आवश्यकता अनुसार अपने अपने इष्ट की पूजा अर्चना अवश्य करनी चाहिए। द्वादशी को पूजा अर्चना सब कुछ होता है, सिर्फ त्योहार नहीं होते, क्योंकि इस दिन भगवान शोक में रहते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि यह एपिसोड आप सबके लिए लाभकारी, ज्ञानवर्धक होगा। अस्तु, जय सियाराम।